नमस्ते। इस मॉडल की मदद से हम पृथ्वी की अयन गति या Precession समझ सकते हैं। यह पहले वाले मॉडल के समान ही है, लेकिन इसमें घूमने के चरणों को दिखाने के लिए गियर जोड़े गए हैं। पृथ्वी की धुरी 23.5 डिग्री झुकी हुई है। यह डिस्क भूमध्यरेखीय तल यानी Equatorial प्लेन का प्रतिनिधित्व करती है। ये बाहरी पट्टी सूर्य के क्रांतिवृत्तीय तल यानी वार्षिक पथ का प्रतिनिधित्व करती है। इसमें 27 नक्षत्रों को संकेत देने वाला अंकन है। जैसा कि आप जानते हैं, एक पूर्ण अयन गति को पूरा करने में 26,000 साल लगते हैं। एक बार हैंडल घुमाने से ये 1000 साल आगे जाता है। अयन गति के माध्यम से हमें प्राचीन ग्रंथों का या घटनाओं का समय निर्धारण करने के बारे में मदद होती है। आचार्य लगध द्वारा लिखित वेदांग ज्योतिष सबसे पुराना भारतीय खगोल ग्रंथ है। इस ग्रंथ के अनुसार ग्रीष्म संक्रांति यानी समर सॉलिस्टिस आश्लेषा नक्षत्र के मध्य में थी। एक अन्य महान खगोलशास्त्री वराहमिहिर ने अपने समय में कहा था कि ग्रीष्म संक्रांति यानी समर सोलिस्टिस पुनर्वसु की 3 तिमाही के अंत में है और शीतकालीन संक्रांति यानी विंटर सॉलिस्टिस उत्तराषाढ़ा की पहली तिमाही के अंत में। क्या हम समय रेखा तय करने के लिए इन ऑब्जर्वेशंस का उपयोग कर सकते हैं? पृथ्वी की अयन गति लगभग 72 वर्षों में 1 डिग्री आगे बढ़ती है। इन दो संदर्भ बिंदुओं के बीच की दूरी 23 डिग्री और 20 मिनट है। 23 डिग्री के लिए 1656 वर्ष और 20 मिनट के लिए 24 वर्ष लगे, यानी कुल मिलाकर 1680 वर्ष। वराहमिहिर ने ग्रंथ लिखते समय साल था 505, अर्थात वेदांग ज्योतिष का समय लगभग 1150 ईस्वी सन पूर्व रहा होगा। वेदांग ज्योतिष का आमतौर पर स्वीकृत काल ईस्वी सन पूर्व 12वीं से 14वीं शताब्दी के बीच है। इसी तरह हम इस मॉडल का उपयोग उस समय किए गए ऑब्जर्वेशंस के आधार पर समय रेखा तय करने के लिए कर सकते हैं। धन्यवाद।